हाय एवरीवन तो आज हम एक्सरसाइज 3.1 का क्वेश्चन नंबर एट करेंगे, ठीक है? तो बेटा क्वेश्चन नंबर एट क्या है? Which of the following numbers are divisible by A four and B eight तो मतलब यहाँ पर आपको जो डिविजिबिलिटी देखनी है चेक करनी है, वो दो नंबर की करनी है। एक है फोर और एक है एट आपको ये देखना है कि जितने भी नंबर दिए हैं, जैसे three thousand one hundred four है तो ये आपका जा फोर और एट से डिवाइड होता है या नहीं होता? तो पहले बच्चे हम ये सीखेंगे कि डिविजिबिलिटी ऑफ़ फोर क्या होती है और एट क्या होती है, ठीक है? तो पहले फोर वाली चेक करते हैं और उसके बाद एट वाली चेक करेंगे, ठीक है? तो जब भी हम फोर वाली डिविजिबिलिटी चेक करते हैं तो आपका पहला क्वेश्चन ले लेते हैं, क्या है? थ्री वन ज़ीरो फोर, ये है आपका क्वेश्चन नंबर एट का, जब का फ़र्स्ट नंबर दिया है ना बच्चे, three thousand one hundred four, हम उसी पे फोकस कर रहे हैं। तो ये हमने लिया, अब हम इसका चेक करेंगे। तो जब भी हम फोर की डिविजिबिलिटी चेक करते हैं तो हम उसके लास्ट के जो two digit number two digit होती है उसको चेक करते हैं। तो ये क्या है? ज़ीरो फोर। तो एक बात बताओ, क्या ज़ीरो फोर फोर से डिवाइड हो जाएगा? तो आपका आंसर क्या होगा? येस। तो इसका मतलब आपका ये फोर से डिवाइड होगा। बट अब हमें ये देखना है कि क्या ये एट से डिवाइड होगा। तो एट से डिवाइड होने के लिए हम क्या देखते हैं, जो भी हमारा नंबर है, नंबर क्या है? Three thousand one hundred four, इसकी लास्ट की थ्री डिजिट देखते हैं, ठीक है। तो लास्ट की थ्री डिजिट क्या है बेटा? वन हंड्रेड फोर। तो अब हमें चेक करना है क्या वन हंड्रेड फोर डिवाइड हो जाएगा। तो हम एट से वन हंड्रेड फोर को डिवाइड करेंगे। तो एट वन जा एट, टेन में से एट सब्ट्रैक्ट किया कितना आ गया? टू और फोर। तो एट थ्री जा कितना होता है बेटा? ट्वेंटी फोर। तो इसका मतलब पूरा कट गया ना बेटा, ये पूरा डिवाइड हो गया, रिमाइंडर ज़ीरो आया है। तो इसका मतलब ये एट से भी पूरी तरीके से डिवाइड हो जाएगा। तो हमें हमेशा क्या देखना होता है, एट के लिए लास्ट थ्री डिजिट को एट से डिवाइड कर दो तो पूरा नंबर डिवाइड हो जाएगा। फोर के लिए क्या देखना होता है, जो लास्ट टू डिजिट होती हैं उनका देखना होता है कि अगर ये दो, दोनों डिजिट, ठीक है, जो आपने लिया है वो फोर से डिविजिबल है तो जो जितना भी बड़ा नंबर हो वो क्या हो जाएगा, पूरा नंबर डिवाइड हो जाएगा। तो इसका मतलब पहला हमारा जो थ्री वन ज़ीरो फोर था वो दोनों से डिवाइड होगा, ठीक है। उसके बाद हम नेक्स्ट वाली वो देख लेते हैं। नेक्स्ट क्या बेटा आपका नंबर है? वन टू ज़ीरो फाइव। तो इसमें भी हम क्या देखेंगे बच्चे, लास्ट वाला नंबर आपका क्या है? ज़ीरो फाइव। तो अब बताओ, आप बताओ क्या ज़ीरो फाइव फोर से डिवाइड होगा? नहीं होगा। तो हमने इस तरीके से कर दिया। अब एट के लिए हम क्या देखते हैं, लास्ट के तीन डिजिट। तो आपका नंबर है वन टू ज़ीरो फाइव। तो लास्ट के तीन डिजिट कौन से हो गए बच्चे? वन टू ज़ीरो फाइव। तो अब हम टू ज़ीरो फाइव को क्या करेंगे, एट से डिवाइड करके देखेंगे। तो हमने देखा टू ज़ीरो फाइव, तो हमने करा एट टू जा सिक्सटीन, ओके। टेन में से सिक्स सब्ट्रैक्ट कितना आ गया, फोर और फाइव। आप बताओ क्या ये जाएगा? तो एट फाइव जब फोर्टी होता है, पूरा सब्ट्रैक्ट हुआ नहीं हुआ, क्योंकि इसमें रिमाइंडर बच गया है कितना, फाइव। तो इसका मतलब ये एट से भी सब्ट्रैक्ट, एट से भी डिविजिबल नहीं है।
ठीक है, समझ में आ गया। फर्स्ट वाला आपका डिविजिबल था, सेकंड वाला नहीं है। इसके बाद आप थर्ड वाला खुद करोगे, फोर्थ वाला खुद करोगे, फिफ्थ वाला खुद करोगे। मैं आपको सिक्स्थ और सेवेंथ बता देती हूँ। एक है six six four zero, double six four zero. अब इसके हमें क्या देखना है, फोर के डिविजिबल के लिए क्या देखना है, लास्ट टू डिजिट, तो क्या है फोर्टी, तो ये तो डिविजिबल है। और एट के लिए हमें क्या देखना है, six six four zero, eight के लिए हमें लास्ट थ्री डिजिट देखनी है। तो आप एक बात बताओ, एट एट जा कितना होता है, सिक्सटी फोर ना, और ज़ीरो, तो मतलब ये डिविजिबल है। ओके, तो अभी तक हमारा कौन कौन डिविजिबल था, एक ये और एक ये, और ये वाला भी हमारा डिविजिबल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ जाते हैं, थर्टी नाइन हंड्रेड। ओके, एक और चीज़ समझो, अगर किसी भी नंबर के पीछे दो ज़ीरो आते हैं, किसी भी नंबर के पीछे दो ज़ीरो आते हैं, तो इसका मतलब वो नंबर जो होता है वो फोर से डिविजिबल होता है। ठीक है, अब आप बोलोगे मैम इसका प्रूफ क्या है, तो आप एक बार फोर से थर्टी नाइन हंड्रेड को डिवाइड करके देखते हैं। ठीक है, पूरा नंबर देख रहे हैं, तो फोर एट जा थर्टी टू, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स। ठीक है, नाइन में से सिक्स किया बेटा कितना आ जाएगा, थ्री, और ज़ीरो फॉरवर्ड हो गया। फिर कितना गया, फोर सेवन जा ट्वेंटी एट, टेन में से एट सब्ट्रैक्ट किया कितना हो गया टू, अब ये वाला फॉरवर्ड होगा तो कितना हो गया फोर फाइव जा ट्वेंटी। समझ में आया? जब भी आपको लास्ट टू डिजिट ज़ीरो मिले तो बिल्कुल आंख बंद करके बिना किसी डिवाइड करे आपको पता है कि वो नंबर किससे डिविजिबल हो जाएगा, फोर से कम्प्लीटली डिविजिबल हो जाएगा। अब नेक्स्ट चलते हैं एट के लिए। एट के लिए तो बच्चे हमें क्या देखना होता है, लास्ट थ्री डिजिट। अब लास्ट थ्री डिजिट आपकी क्या हो गई, नाइन हंड्रेड। तो अब हमें क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करके देखना पड़ेगा। तो हमने लिखा नाइन हंड्रेड और एट से इसको डिवाइड करेंगे तो एट वन जा एट, फिर एट वन जा एट, टेन में से एट गया टू और यहाँ पे आ गया ज़ीरो। तो ये अब तो ये नहीं जाएगा क्योंकि एट टू जा कितना होता है बच्चे, सिक्सटीन होता है। टेन में से सिक्स गया फोर, तो पॉइंट लगाना पड़ेगा, आगे तो कोई नंबर नहीं है। तो इसका मतलब थर्टी नाइन हंड्रेड जो है फोर से कम्प्लीटली डिविजिबल है, लेकिन एट जो है वो इस नंबर को कम्प्लीटली डिविजिबल नहीं कर सकता क्योंकि उसमें रिमाइंडर कितना आ रहा है, फोर। ठीक है, समझ में आ गया बच्चे? तो आपको लिखना है three one zero four is divisible by four and eight, one two zero four, मतलब आपको स्टेटमेंट कैसे लिखनी है, आपको लिखना है ये नंबर, फिर आपको लिखना है three one zero four is किस किस से डिविजिबल है, D I V I S I B L E divisible by four and eight. ठीक है, ये वाला नहीं है ना, तो जो नहीं है उसको वैसे लिखेंगे one two zero five is not divisible by four and eight.
ओके, ठीक है। तो इसी तरीके से जो आपके रह गए पार्ट वो आपको होमवर्क में करने हैं। आप कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर टेन, जो जो मैंने मार्क कर रहे हैं हम वही वही क्वेश्चन करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर टेन क्या है, is fifty four divisible by two and three. उसने कहा कि क्या फिफ्टी फोर जो है वो टू और थ्री से डिवाइड हो जाएगा, और अगर वो उससे डिवाइड होके येस आंसर आता है तो क्या वो नंबर सिक्स से भी डिवाइड होगा। तो ये क्वेश्चन है हमारा। तो इसको किस तरीके से करेंगे, तो हम क्या करेंगे बच्चे, पहले क्वेश्चन नंबर लिख लेते हैं। तो हमारा नंबर क्या है बच्चा, फिफ्टी फोर। तो हमें किस किस से चेक करना है, एक हमें चेक करना है टू से, एक हमें चेक करना है थ्री से, और एक हमें चेक करना है सिक्स से। ठीक है, टू के लिए हम क्या देखते हैं कि लास्ट डिजिट जो है आपके नंबर की, ठीक है, तो वो क्या होनी चाहिए, या तो ज़ीरो या टू या फोर या सिक्स या एट। तो इस नंबर के पास क्या है, फोर, तो इसका मतलब फिफ्टी फोर टू से डिवाइड होगा। ठीक है, थ्री के लिए क्या डिविजिबिलिटी रूल था कि कितना भी बड़ा नंबर हो आपको क्या करना है, उसकी सारे डिजिट्स को ऐड करना है। तो फाइव और फोर का जब आपने सम किया तो आपको मिला नाइन, और थ्री की टेबल में नाइन आता है, तो इसका मतलब फिफ्टी फोर थ्री से कम्प्लीटली डिविजिबल है। अब एक चीज़ सीखो, सिक्स कैसे बनता है, जब हम टू और थ्री की मल्टीप्लाई करते हैं तो सिक्स बनता है ना बच्चे। तो इसका मतलब जो टू से डिविजिबल होगा और थ्री से, दोनों से डिविजिबल होगा, वो सिक्स से भी डिविजिबल होगा। तो इसको हमें चेक करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ी। ठीक है, तो हम क्या लिखेंगे, fifty four is divisible by two, three and six. Okay, और क्वेश्चन नंबर इलेवन आपका पूरा होमवर्क है। देखो मैंने आपको बाय टू बताया है, बाय थ्री बताया है, बाय फोर बताया है, बाय नाइन बताया है, बाय टेन और इलेवन नहीं बताया, वो मैं आपको बता रही हूँ। ठीक है, सबसे पहले किस तरीके से करेंगे, देखो नंबर क्या है two eight nine five, right. पहले देखो इस नंबर को ले लेते हैं, आपको इस तरीके से लिखना है। पहले ये है आपका इलेवन, आपका फर्स्ट वाला ए, तो नंबर क्या है टू एट नाइन फाइव। सबसे पहले हम देखेंगे, आपको ऐसे लिखना है बाय टू, फिर लिखना है बाय थ्री, फिर by four, by nine, by ten और बाय इलेवन। अब देखो टू के लिए क्या देखते हैं हम, सबसे पहले टू के लिए हम देखते हैं कि किसी भी नंबर की लास्ट डिजिट आपकी ज़ीरो, टू, फोर, सिक्स या एट होनी चाहिए, बट ये क्या है फाइव, तो ये जो नंबर होगा वो टू से डिवाइड नहीं होगा। ओके, तो आप क्या लिखेंगे, not, not divisible, नेक्स्ट आ जाते हैं थ्री से। अब थ्री के लिए हमारा क्या था, जितना भी बड़ा नंबर है उसको क्या कर देंगे हम, ऐड करेंगे। तो ऐड करने के बाद ऐसा नंबर आना चाहिए जो थ्री से डिवाइड हो जाए तो पूरा नंबर थ्री से डिवाइड हो जाएगा, नहीं तो नहीं। तो एट और टू प्लस किया तो कितना हो गया टेन, टेन में नाइन प्लस करा तो कितना हो गया नाइनटीन, नाइनटीन में फाइव प्लस करा तो कितना हो गया ट्वेंटी फोर। अब आप बताओ मुझे थ्री की टेबल में ट्वेंटी फोर आता है? यस मैम, राइट। तो इसका मतलब ये डिविजिबल है, तो हम लिखेंगे डिविजिबल, ठीक है। अब फोर के लिए क्या देखते थे हम, फोर के लिए हम देखते थे कि कोई भी नंबर है बड़ा सा तो उसका हम क्या देखते हैं, लास्ट टू डिजिट नाइन्टी फाइव। आप मुझे बताओ क्या फोर से नाइन्टी फाइव डिवाइड होगा? नहीं पता, तो हम क्या करेंगे, रफ कॉलम में डिवाइड करेंगे। तो कितना आ जाएगा, फोर टू जा एट, नाइन में से एट सब्ट्रैक्ट किया वन, फिफ्टीन हो गया। अब क्या हो जाएगा, फोर थ्री जा ट्वेल्व। तो क्या बताओ रिमाइंडर बच रहा है ना, तो इसका मतलब ये डिविजिबल नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा, क्रॉस, और यहाँ पे आ जाएगा नॉट डिविजिबल, ठीक है। बाई नाइन का क्या था बच्चे, नाइन का जब हम ऐड कर रहे हैं तो ट्वेंटी फोर, क्योंकि हम इन सब सबको जब ऐड करेंगे तो कितना आएगा ट्वेंटी फोर। अब नाइन की टेबल में जो ट्वेंटी फोर नहीं आता है तो हम क्या लिखेंगे, नॉट डिविजिबल, ठीक है। लास्ट आ जाओ टेन और इलेवन। अब टेन और इलेवन समझो बच्चे, टेन क्या है, टेन के लिए सिर्फ एक रूल होता है, टेन की टेबल पड़ी है, लास्ट में हमेशा कौन से डिजिट रिपीट होती है, ज़ीरो। टेन वन जा टेन, टेन टू जा, देखो टेन वन जा टेन, टेन टू जा ट्वेंटी, टेन थ्री जा थर्टी, टेन फोर जा फोर्टी। सबकी लास्ट डिजिट बेटा क्या है, एक सेकेंड, सबकी लास्ट डिजिट क्या है, ज़ीरो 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 ज़ीरो। तो अब एक बात बताओ, two thousand eight hundred ninety five में लास्ट डिजिट क्या है, फाइव, तो इसका मतलब ये डिविजिबल नहीं है, तो हम लिखेंगे क्रॉस नॉट डिविजिबल। नेक्स्ट आ जाओ, इलेवन का क्या रूल होता है, ये हमारे लिए नया है। तो इलेवन के लिए क्या होता है, जो भी ये नंबर है, जैसे नंबर है टू एट नाइन फाइव, तो हम इसको कैसे करते हैं, हम इसको इस तरीके से लेते हैं, ये वाला नंबर एक नंबर छोड़ दो, फिर ऐड कर दो, इन दो नंबर को ऐड करना है और इन दोनों नंबर को ऐड करना है, ओके। तो हमने जब नाइन और टू को ऐड करेंगे, हमने क्या करा है, ऐसे एक नंबर एक छोड़ के ऐड करना है, तो नाइन को और टू को करा तो कितना आ गया इलेवन, और एट और फाइव को प्लस करा तो कितना आ गया थर्टीन। अब क्या होता है, जो भी नंबर बड़ा है उससे छोटे नंबर को सब्ट्रैक्ट करते हैं, तो थर्टीन में से माइनस करा इलेवन तो कितना आ जाएगा टू। तो यहाँ पर जो सब्ट्रैक्ट करके नंबर आता है ना बेटा, या तो यहाँ पर ज़ीरो आ जाए या कोई एक ऐसा नंबर आ जाए जो इलेवन की टेबल में आता है, तो टू तो आपका ना तो ज़ीरो है और ना ही इलेवन की टेबल में आता है, तो इसका मतलब यहाँ पे भी क्या हो जाएगा, नॉट डिविजिबल, ठीक है। इजी है बहुत, ये क्वेश्चन आपका पूरा होमवर्क है, ओके। तो आज की क्लास में यहीं पे ओवर कर रही हूँ, बाय।